तो हेलो फेंट्स क्यासे हो आफ सवाइशी कच्छे हों गाई तो आज मैं बहुत अमेजिंग से रेसिपी लेकिया हूं गेवर मिठाई तो आप दोगों ने चरूर खाया होगा चंपारा ने स्पेसल गेवर मिठाई आज मैं आपको फर्स क्लास एकदम सिंपल एकदम आसान त देश्ट शंपार करते हैं let's start तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने इक चल्छूल चला दिया जिस ने मैंने मिंग्न दो चंप करेब घी डाल दिया है घी का इस्तेवाल मैंने दो चंप किया है अब मैं gas का flame on कर देती हूँ और घी को अच्छे तरीके से melt होने के लिए छोड़ देती हूँ minimum 10 second के लिए जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 10 second हमारी हो चुकी है घी अच्छे तरीके से melt हो चुकी है और गरम भी हो चुकी है तो आप मैं gas का flame बंद कर देती हूँ उसके बाद मैंने एक mixy jar ले लिया है mixy grinder मैं ये गरम घी को normal गरम घी को मैं इसमें डाल देती हूँ ये ज़्यादा गरम भी नहीं होनी चाहिए ज़्यादा थंडी भी नहीं होनी चाहिए मैंने थोड़ा गरम कर दिया घी को उसके बाद मैं इसमें मिनीमम दो चमश के करीब दही डाल देती हूँ दही डालने के बाद फेल्स आपको ध्यान में रखना है जितना आपको घी लेना है उतना ही आपको घी का इस्तिमाल करना है मैंने दो चमश के करीब मैंने घी लिया था उसके बाद मैं दो चमश करीब दही ले लीती हूँ इसे अच्छे तरीके से मैं मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेती हूँ जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने मिक्सी ग्राइंडर में अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लिया आप देख सकते हैं ग्राइंड कर लेने के बाद ये एकदम क्रीम के जासे लगीगी तो अब मैं इसमें मिनीमम एक कप के कड़ीब मैड़ डाल देती हूँ मैड़ा का मैंने इस्तिमाल किया है मिनीमम एक कड़ीब मैदा को डाल देने के बाद मैं मिनिमम एक चमची करीब इसमें बेसन डाल देती हूँ फ्रेंट्स आज जो मैं रेशिपी बनाने वाली हूँ इतनी गजब की है कि मैं आपको क्या बता हूँ अब मैं एक कप के करीब जिस कप से मैंने मैदा का मेज़ेमेंट नापा था उसे cup से मैं एक cup के कड़ी पानी डाल देती हूँ अब मैं इसे अच्छे तरीके से grind कर लेती हूँ जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से grind कर लिया है ये एकदम ठिक batter बन करके तैयार हो चुकी है अब मैं इसमें minimum एक cup के कड़ी और पानी डालेंगी यानि कि मैंने दो cup के कड़ी पानी डाला है उसी cup से जिस cup से मैंने मैदा का measurement ना पा था अब मैं इसे फिर से grind कर लेती हूँ फेंट जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अब मैंने इसे अच्छे तरीके से grind कर लिया है आप देख सकते हैं इसका batter कुछ इस तरीके का होना चाहिए ज़्यादा थिकनी होना चाहिए एकदम smooth होना चाहिए पतला होना चाहिए क्योंकि आज जो मैं recipe बनाने वाली हूँ वो घेवर recipe है घेवर मिठाई बहुत ज़्यादा famous है चमपारन में तो आप अपने घर पे एक बार चलो ट्राई करें तो अब हमारी batter बन करके ready हो चुकी है तो आप चलते हैं next process में आप देख सकते हैं मैंने pan चरहा दिया है मैंने minimum 2-3 चमच करीब चीनी डाल दिया और 2-3 चमच करीब पानी डाला है friends आपको measurement का ध्यान रखना है जितना मैंने चीनी लिया था उतना ही मैंने पानी लिया है gas का flame मैं high कर देती हूँ और मैंने minimum इसे 10 second गरम किया है चीनी को melt होने तक friends जैसा गुलाब जाम उनमें चासनी होता है वैसा तो बिल्कुल ही नहीं बनाना है बलकि उससे थोड़ा थीक बनाना है आप इस बात का ध्यान रखे अगर आप ज्यादा मतलब पतला बनाएंगे चासनी तो गेवर अब जौड़ नहीं कर पाईगे चासनी इसलिए थोड़ा थीक रखना है आपको आप देख सकते हैं मैंने इस अच्छी तरीके से मिक्स कर रही हूँ तो जासा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने गैस का फ्लेम बन कर दिया है चासनी हमारी रेडी हो चुकी है एकदम बिल्कुल ये ऐसी थिक होनी चाहिए तो अब मैं इस चासनी को साइड रख देती हूँ अगर आपके पास वो गोल सा टीन होता है जिसमें घेवर बनाया जाता अगर आपके पास वो है तो आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं वो काफी लोगों के पास अवेलवल नहीं होता इसी वज़े से मैं चाय का जो बरतन होता जिसे सस्पेन का जाता मैं उसका इस्तिमाल कर रही हूँ फ्रेंट जैसा कि आप लोग दिख सकते हैं मैंने सस्पेन में आधा मैंने इसमें घी डाल दिया है आप चाहें तो इसमें रिफाइन ओयल का भी उप्योग कर सकते हैं, खाली सरसो तेल का उप्योग नहीं करना है, मैंने इसमें घी डाल दिया है, घी से टैक्सर बहुत ज्यादा अमीसिंग आता है, इसी वएसे मैंने घी का इस्तिमाल किया है, तो जैसा कि आप लोग देख सकत आपको सेंटर पर डालना है कुछ इस तरीके से, इससे मिनिममम आपको 15 मिनट के लिए आपको छोड़ देना है, इसे अच्छे तरीके से ये घेवर को कंप्लीट होने के लिए 15 मिनट चाहिए ही, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, फ्रेंट्स, कमपसरी नहीं है, घी अगर आप चाहें, तो रिफाइन ओयल में भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी और बहुत लाजवाब बनता है, ये घेवर रेसिपी, घेवर मिठाई, तो चैसा कि आप लोग देख सकते हैं, 15 मिनट हमारी हो चुकी, आप देख सकते हैं, ये कितनी अच्छे तरीके से घेव बन करके रेडी हो चुकी है, कितनी मतलब लेयर इसकी थीक हुई है, मोटी हुई है लेयर और आप देख सकते हैं, ये घेवर रेसिपी बन करके घेवर मिठाई बन करके रेडी हो चुकी है, तो अब आती इसे डेकुरेट करने की बारी, फ्रेंस, यकीन मानी, आप मेरे चमच ले करके मैं इसमें डालूंगी एक बार में आपको बैटर नहीं डालना है आपको चमच के द्वारा डालना है तभी इसकी लेयर और ये घेवर मिठाई अच्छे तरीके से बनेगी तो कुछ इसी तरीके से मैं बाकी की घेवर मिठाई भी बना करके रेडी कर लेती हो ज अभी इसमें गोल लेयर बनेगी बीच में जैसा कि आप लोग देख सकते हैं घेवर मिठाई बन करके रेडी हो चुकी है तो अब आती है सर्विंग की वारी चमपारन इस पेसल घेवर मिठाई आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बता है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वो चासनी जो मैंने पहले से बना करके रखा था घेवर के मैं उपर डाल देती हूँ जो जितने भी आपने घेवर बना करके रखा ह उसके उपर आप ये चासनी का मतलब चासनी दो-तीन चमच आप उपर से डाल लें आपको जितना मीठा पसंद आपने एक और्डिंग डाल सकते हैं तो फेरेंट जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने आधा केजी दूद को मेडियम गयास के फ्लेम में इसका खुआ बनाय है तो आप इसे स्किप्ट कर सकते हैं बस चीनी और ये एलाइंची अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं चीनी एलाइंची और दूद को मैंने अच्छे तरीके से गयास के फ्लेम में इसका खुआ बनाया है इसे ड्रैकुरेट मैं उपर से कर देती हूं क्योंकि सबसे इनपॉर्टेंट होता है ये घेवर मिठाई में इसका खुआ उपर से रहता तो इसका लुकिंग और इसका टैक्सर गजब का लगता है तो आप अपने घर पे ये घेवर मिठाई अपने घर पे जरू ट्राइ करें खुआ को उपर से डाल देने के बाद मैं इसमें उपर से थोड़ा सा dry fruits डाल देती हूँ अगर आपको एरेसीपी पसंद आती है तो हमें comment करके जरूर बताएं कि आपको एरेसीपी कैसी लगी आपके comment का हमें बेसबरी से इंतिजार रहता है तो कुछ इसी तरीके से मैं सारे घेवर को अच्छे तरीके से घेवर मिठाई को एक के उपर एक के उपर मैं रख देती हूँ एक एक करके आप किसी को भी अपने guest को अपने महमान को अपने festivals में जो भी आपका मतलब दुर्गा पूजा दिवाली छर्थ इन फैक्ट जो भी festival आपने घड़ पे जरूर बनाएं तो ठाइक्यू फर वाचिंग गाईज मिलते हैं नेक्ट वीडियो में कॉमेंट करना बिलकुल ना भूले